हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप? इस वीडियो में बात करेंगे न्यूजीलैंड और श्रीलंका के वुमेन मैच की इस वर्ल्ड कप से। वैसे तो बाहर हो गई है श्रीलंका की टीम, लेकिन इंडिया के लिए हम चाहते हैं श्रीलंका न्यूजीलैंड को हराए ताकि इंडिया का रास्ता थोड़ा सा आसान हो जाए जो सेमीफाइनल्स का है, वरना इंडिया को बड़ी टीम ऑस्ट्रेलिया के सामने खेलना और उनको हराना पड़ेगा, बहुत और मुश्किल काम होगा, बट वो करना पड़ेगा। तो हम चाहेंगे यहाँ पे श्रीलंका न्यूजीलैंड को हराए एज एक इंडियन फैन, बट इस मैच में New Zealand stands as favourite क्योंकि श्रीलंका तीन के तीन मैच हारी है और ये उनका लास्ट मैच है इस वर्ल्ड कप में, जबकि न्यूजीलैंड ने इंडिया को हराया है लेकिन अगला मैच वो ऑस्ट्रेलिया से हार गए थे। हम कोशिश करते हैं बेस्ट अपनी, वही हम कोशिश फिर से करेंगे। टेलीग्राम पे बेस्ट इन्फॉर्मेशन आफ्टर टॉस आती है, बल्लेबाजी क्रम हो, कोई भी चेंजेस होते हैं यहाँ पे, अगर ले कैस्पराग आ जाए, बहुत बड़ी प्लेयर है न्यूजीलैंड से, उनको हंड्रेड परसेंट लेंगे, वो और इंपॉर्टेंट हो जाएगी। फिर यहाँ पे आप देख रहे हो बल्लेबाजी क्रम के साथ साथ गेम चेंजर्स एंड मेरे ऑडियोज और वॉइस मैसेज आते हैं, तो जरूर आपने टेलीग्राम में आना है। लिंक मिलेगा आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन टॉप कमेंट में। इस वीडियो के नीचे आपको एक लाइक बटन मिलेगा, जिसे ठीक इस वीडियो के नीचे आप प्लीज लाइक कर दें, चैनल पे सब्सक्राइब भी करें, बेल आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दें ताकि मैं जितनी वीडियोस डालूं आप देख सकें। अब ये मैच होने वाला है शारजा में। शारजा की पिच अगर आप मेरी वीडियो देख रहे हैं बहुत आसानी से समझते हैं, ड्राई है, विकेट टू विकेट बॉलिंग करो, स्पिनर्स को टीम में लेके चलो, सीधी सीधी विकेटें जाती हैं, रन्स करने हैं बहुत मुश्किल है, आउटफील्ड स्लो है तो चौके बाउंड्री तक जा ही नहीं रहे, तो it has to be said ये बॉलर फ्रेंडली ग्राउंड है। यहाँ छह मैच ऑलरेडी कंप्लीट हो चुके हैं, सिर्फ एक मैच में ऑस्ट्रेलिया ने 148 किया, उसके अलावा ज़्यादा स्कोरिंग हुई ही नहीं। आप स्कोरिंग देख लो बहुत कम हुई है, यहाँ 120 बन गया, फिर भी बाकियों में तो 120 भी नहीं बना ये दो मैच को छोड़ के। तो 85 में 29 फास्ट, 51 स्पिन को विकेट, बाकी पांच रन आउट। 51 स्पिन को विकेट देखते ही आप समझ रहे हैं स्पिन को विकेट है। अच्छा यहाँ पे ना एक मैच और हो गया है, उसका भी ध्यान रखना, बट कहानी वही है स्पिन वाली, ठीक है, स्पिन फ्रेंडली कंडीशन, स्पिनर्स यहाँ पे धाकड़ रहेंगे, आपने स्पिनर्स को लेकर चलना है। अब इस वेन्यू पे कुछ प्लेयर्स खेले हैं, जैसे सोफी डिवाइन पांच मैच में एक सौ पैंसठ रन, तैंतीस की एवरेज है, एक हाफ सेंचुरी। सूजी बेट्स के यहाँ पांच मैच में 143 रन, पैंतीस की एवरेज, दो हाफ सेंचुरी। बाकियों का भी रिकॉर्ड देखोगे तो नीलक्षी डिसिल्वा वैसे तो यहाँ आउट हुई नहीं रही है, एक बार आउट हुई है दो मैच में, एक बार not out गई थी, 51 रन है। बट इस साल भी इतना कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं रहा है श्रीलंका का एशिया कप के बाद से। एशिया कप तक Sri Lanka was in top form, लेकिन उसके बाद इनका फॉर्म बिगड़ा है, वर्ल्ड कप में अच्छा नहीं कर पाए, ठीक है। एशिया कप में चैंपियन बने थे अगर आपको बताऊं श्रीलंका। इनोका रानावीरा चार मैच सात विकेट है, इस ग्राउंड पे इंपॉर्टेंट रहेंगी। डिफरेंशियल इनका न्यूजीलैंड के सामने रिकॉर्ड अच्छा है, ये तो आप वेन्यू स्टैट देख रहे हो, इसके बाद हेड टू हेड देखना, उसमें भी इनोका रानावीरा का नाम अच्छा है। हैना रोव दो में छह, प्रपोधानी तीन में छह, एमिलिया कर चार में छह, सुगंधिका कुमारी पांच में चार, अट्टापट्टू पांच में तीन विकेट, ब्रुका आलेडे एक में दो, रोजमारी मायर एक में दो, अमा कंचना दो में दो, तहुहू तीन में दो, कसपराक तीन में दो, डिवाइन पांच में दो विकेट, दिलहारी दो में एक और सूजी बेट्स पांच में एक विकेट है इस सेम ग्राउंड पे। अब हम एक बार हेड टू हेड देखते हैं, काफी मैचेस हुए हैं, तेरह में बारह एक से न्यूजीलैंड आ गए, इसलिए न्यूजीलैंड अभी फेवरेट भी है विन करने का। पिछले दो में से एक मैच लेकिन श्रीलंका जीता है जो मोस्ट रिसेंट मैच है। आज तक एक ही बार श्रीलंका ने हराया न्यूजीलैंड को, अपने ही घर पे पिछले मैच में हराया था, वन फोर्टी न्यूजीलैंड ने किया था, श्रीलंका ने उसे यहाँ पे विन कर लिया था, ठीक है, और काफी अच्छा विन किया था। ओपनर चमारी अट्टापट्टू और हर्षिता समर विक्रमा ने ही जिता दिया था। तो अट्टापट्टू पे गेम आई थी, दोनों ने ओपनर चेस मारा था, डिवाइन के 46, बेट्स के सैंतीस आए थे।
इनोका रानावीरा तीन विकेट, सुगंधिका कुमारी दो विकेट, ये दोनों क्या करती हैं, लेफ्ट आर्म स्पिन करती हैं, ये चीज देख के चलो। देन उससे पिछला मैच कोलंबो में हुआ था, ये न्यूजीलैंड ने चेज डाउन करा था श्रीलंका को 118 पे रोक के। हसीनी परेरा तैंतीस, समर विक्रमा तेईस, नीलक्षी डिसिल्वा बाईस, काविशा दिलारी एक विकेट, रानावीरा एक विकेट। अट्टापट्टू नहीं चली तो वैसी टीम मुश्किल रहती थी। सूजी बेट्स बावन, एमिलिया कर thirty three not out, लिया तहु चार विकेट, ईडन कार्सन एक विकेट। ये कहानी आपको देखने को मिलेगी। न्यूजीलैंड आठ विकेटों से ये मैच जीता था, ये चीज देख के चलना आप। और आपको एक चीज और बताना चाहूंगा दोस्तों, ये जो डेटा है ये सारे हेड टू हेड का डेटा है, जितने मैचेस हुए हैं। पिछले तो दो आपको दिखा दिए, लेकिन ये सारे हेड टू हेड मैच। अब सूजी बेट्स तेरह के तेरह खेली, अट्टापट्टू तेरह खेली, डिवाइन तेरह खेली है, लेकिन उसमें सूजी बेट्स का ना टॉप स्कोर है फोर एटी नाइन रन के साथ, चार हाफ सेंचुरीज और चालीस की एवरेज। चार हाफ सेंचुरीज बहुत होती हैं भाई। अट्टापट्टू की एक हाफ सेंचुरी है, डिवाइन की दो हाफ सेंचुरीज है, एवरेज दोनों की अच्छी है, एमिलिया कर एक हाफ सेंचुरी। ये चारों आपकी काफी अच्छा रिकॉर्ड रखती हैं। समर विक्रमा की थर्टी वन की एवरेज है, बाकियों के बैटिंग नंबर्स अच्छे नहीं है। बॉलिंग में राणा वीरा दस में बारह विकेट, तहू आठ में ग्यारह, कैस्पराक छह में नौ, एमिलिया कर छह में सात, सूजी बेट्स तेरह में छह, अब, अब बॉलिंग की उम्मीद कम है, डिवाइन तेरह में छह, कार्सन पांच में छह, दिलहारी छह में पांच, रोव छह में तीन, कंचना छह में तीन, सुगंधिका कुमारी नौ में तीन, अट्टापट्टू तेरह में तीन, प्रबोधानी छह में दो, रोजमारी मायर एक में एक विकेट। ये आप सारे हेड टू हेड स्टैट्स देख रहे हो। बाकी रिसेंट फॉर्म तो अब आपको पता ही है न्यूजीलैंड की, इसमें आप देख सकते हो कैस्पराक चौदह एक विकेट, एक रन जीरो विकेट, यहाँ एक विकेट। प्लेयर अच्छी हैं, मेरे को नहीं पता न्यूजीलैंड क्या सोच के इनको नहीं खिला रही, मेरे लिए तो नंबर वन चॉइस है वो अलॉन्ग विद एमिलिया कर। तो न्यूजीलैंड उनको क्यों नहीं खिला रही मेरे को समझ नहीं आ रही। मेन स्पिनर है और ऑस्ट्रेलिया के सामने ना खिलाना मेरे को तो बिल्कुल लॉजिक नहीं समझ आया। फ्रैन जोनस को खिलाया, तीन ओवर करवाए, विकेट भी नहीं ली उन्होंने, ठीक है। अब ये न्यूजीलैंड की लास्ट मैच की इलेवन है, लेकिन I really hope कि यहाँ कैस्पर आके यहाँ तो कोई इंजरी कंसर्न हो में भी जो वो नहीं खेल रही, क्योंकि उनको बाहर बिठाना मतलब मुझे लगता है न्यूजीलैंड की मैनेजमेंट में कोई तो सरदर्द लेके बैठा है जो ये डिसीजन ले रहा है, क्योंकि इट्स अ नो ब्रेनर, आपको ले कैस्पराक टीम में हंड्रेड परसेंट चाहिए। Suzie Bates, Georgia Plimmer opening पे, एमिलिया कर डिवाइन अच्छी टीम है, Halliday can add some bowling options, team में ऑप्शंस है स्पिन के, फ्रैन जोनास, ईडन कार्सन जो आप चाहोगे शारजा के ग्राउंड पे। बाकी यहाँ पे रन्स देखोगे तो पहले मैच में भी ठीक खेले थे, दूसरे मैच में थोड़ी दिक्कत जरूर आई थी। सूजी बेट्स सत्ताईस और बीस दोनों मैच में ठीक खेली, चौंतीस और चार जॉर्जिया प्लिमर, तेरह और उनतीस Amelia Kerr, fifty seven not out and only seven Sophie Devine, Brooke Halliday सोलह और दो, बाकी उनके किसी के खास रन नहीं आए। एलिया तो उन्होंने जरूर ग्यारह लगाए थे। दो में से एक मैच ये जीते इंडिया से, एक हारे हैं ये ऑस्ट्रेलिया की टीम से। नो बॉलिंग, रोजमारी मायर ने दोनों मैच में अच्छे ओवर्स डाले हैं और विकेट भी निकाली हैं, आठ और इक्यालीस पे छह, ब्रिलियंट रही हैं, चार चार ओवर कर रही हैं, इंपॉर्टेंट रहेंगी और डेथ में भी आ रही हैं, जो इनको काम पहले नहीं मिलता था इस बार न्यूजीलैंड दे रही है। नाइनटीन्थ ओवर भी करने आई थी। चार ओवर एमिलिया करके आने ही हैं और ये मेन बॉलर हैं, इनको भी आप लेके चलोगे, चार ओवर आपको देखी जाएंगे। मैं एक बार कलर चेंज करता हूँ जिससे क्या है कि आपको अच्छे से दिखेगा।
तो इनके चार चार ओवर आने ही हैं, ठीक है। बाकी लिया तो हूँ तीन से चार ये भी डाल देंगी, तीन विकेट इन्होंने निकाली हैं। ईडन कार्सन चार डाल देंगी, ब्रुका हॉलीडे एक से दो डाल सकती है, फ्रैन जोनास डाल देंगी दो से तीन, चार भी डाल देती हैं। पहला मैच जसकर खेली, दूसरा खेली नहीं, इस ग्राउंड पे नहीं खेली थी। ब्रुका हॉलीडे भी एकदम डेथ में आई थी, जिसमें ट्वेंटी ओवर भी था, तो दो विकेट निकाल गई थी ये भी, ठीक है। ये चीज़ देख के चलना। बॉलिंग में थोड़ी सी आप कह सकते हो कि स्पिन की कमी है न्यूजीलैंड के, एमिलिया कर पे काफ़ी रिलाय करते हैं। लेक एस्पराग आ गई तो इनकी बॉलिंग और बेहतर हो जाएगी। फुल स्टैट इन्फो बैटिंग से देख लिए या आप बॉलिंग से देख लीजिए। श्रीलंका की भी रिसेंट फॉर्म जिसकी देखनी है देख लो। श्रीलंका तीन मैच खेल चुकी है, परफॉर्मेंस नहीं आया, ऐसी ही लाइनअप रह रही है। बल्ले से तो बिल्कुल ही नहीं चले, ना अट्टा पट्टू का बल्ला चला, ठीक है। अट्टापट्टू छः तीन एक, जो कि सबसे सरप्राइजिंग है श्रीलंका की टीम के लिए। विमशी गुरुरत्ने का एक मैच में बीस आया, फिर दो मैच में जीरो, कंसिस्टेंट रही है पिछले मैच में, लेकिन कंसिस्टेंटली बैड, दोनों मैच में जीरो आया। समरा विक्रमा सात तेईस और तीन, और दिलहारी का एक इक्कीस आया था पिछले ही मैच में, बाईस और उनतीस not out Nilakshi de Silva, then आठ। यहाँ सोलह और बीस पिछले मैच में अनुष्का संजीवनी जो एक्सपीरियंस विकेट कीपर है इनकी, उन्नीस रन अमा कंचना का, बाकी किसी की स्कोरिंग नहीं आई, बल्ले से ज़्यादा किसी ने कुछ नहीं किया, लेकिन इनकी बॉलिंग में स्पिनर्स को विकेट आई हैं, तो आइए उन्हीं की बात कर लेते हैं। तो भाई अट्टापट्टू ओवर कर रही हैं, तीन मैच में दस और चार विकेट है, पिछले मैच में भी चार ओवर थे। प्रपोधानी इनकी पेसर को तीन मैच में चार विकेट है, पिछले मैच में ट्वेंटी ओवर भी करने आई थी। एस कुमारी को तीन मैच में चार विकेट है, काविशा दिलहारी तीन मैच में एक विकेट, पिछले मैच में दो ही ओवर थे, चौथा और ग्यारहवां। राणा वीरा छः ओवर छियालीस पे, पिछले मैच में तीन तीन ओवर थे, उससे पिछले में भी तीन थे। और अमा कंचना को तीन ओवर उनतीस पे, पिछले मैच में इनकी बॉलिंग ठीक थी, हालांकि आपको जस्टिफाई नहीं कर रही बॉलिंग फिगर्स, इन्होंने पहले ओवर में ना नो बॉलें डाल, वाइड्स डाल दी थी, एक्स्ट्रास दे दिए थे, और आई थिंक एक नो बॉल भी, इसीलिए इनके थोड़े से रन ज़्यादा पड़ गए थे। प्रिया दर्शनी को दो ही ओवर मिले थे, लेफ्ट हैंडर्स के सामने आती हैं ज़्यादा ये, ठीक है। और इतना न्यूजीलैंड में कोई प्रोमिनेंट लेफ्ट हैंडर्स नहीं है, ब्रुका हॉलीडे मिडल में आपको मिलेंगी। सचिनी निसंसाला चार ओवर सत्ताईस पे जीरो, अगर एक ही मैच खेला था। बाकी Hasini Perera eight two run not play, Sachini Nisansala ने एक मैच में तीन। बॉलिंग में ध्यान देना अट्टापट्टू पे, एस कुमारी पे और राणा वीरा पे, ठीक है। प्रपोधानी भी लेनी है तो ले सकते हो। बाकी आप यहाँ फुल स्टैट्स इन्फो देख रहे हो श्रीलंका की टीम के, सारे हमने देख रखे हैं। मैचअप देख लेते हैं क्योंकि हाल ही में इनकी सीरीज हुई थी तो मैचअप काफ़ी अच्छे और रिसेंट अवेलेबल हैं। सूजी बेट्स जी कविशा दिलहारी पे कई बार आउट हुई हैं, ये अच्छा है, three plus one times. Same Rana Weera पे, यानी तीन बार टी ट्वेंटी एक बार वनडे, तो ये इन दोनों पे आउट ज़्यादा हो रही हैं। प्लीमर जी प्रियादर्शनी पे एक बार आउट हुई हैं, एमिलिया कर प्रियदर्शनी पे एक बार, राणा वीरा पे एक बार T twenty one day, S Kumari पे एक एक बार, स्पिनर्स पे ही आउट हुई हैं। सोफी डिवाइन ये भी राणा वीरा पे आउट हुई हैं, ठीक है, ज़्यादा दो बार टी ट्वेंटी एक बार वनडे, यहाँ राणा वीरा यहाँ भी राणा वीरा आ रहा है, ठीक है, डिवाइन और बेट्स के आगे। तो राणा वीरा ही तंग कर रही है ज़्यादा, वो श्रीलंका के कंडीशंस थे, लेकिन ये शारजा में भी स्पिन फ्रेंडली कंडीशन है। ब्रुका आरिडे भी राणा वीरा पे आउट हुई हैं, सुगंधिया कुमारी का की एक बॉल लगी उसी पे आउट हो गई, वनडे में भी आउट हुई है। मैडी ग्रीन अट्टापट्टू प्रियदर्शनी पे एक बार, प्रपोजानी पे वनडे में, इजी गाजे भी राणा वीरा पे आउट हुई हैं। विमशी गुनारत्ने लिया तहू ने इनको बाय बाय करवाया है हर बार, दो बार वनडे में एक बार टी ट्वेंटी में, ध्यान रखना। एमिलिया कर की एक गेंद लगी उसी पे आउट, बाकी नॉर्मल है।
और अट्टा पट्टू वैसे डिवाइन पे आउट हुई है बट डिवाइन बॉलिंग नहीं कर रही। यहाँ पे अमिलिया कर कर रही है, उन्होंने दो बार की है। ईडन कार्सन ने एक बार, तहू ने एक बार टी ट्वेंटी वनडे जेस करने एक बार, ठीक है। समरा विक्रमा, मैं जिन पे मार्क लगा रहा हूँ ना वो सबसे इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। ईडन कार्सन पे दो बार टी ट्वेंटी एक बार वनडे, ठीक है। रोजमारी मायर पे एक बार, कविशा दिलहारी लिया तहू पे दो बार पांच गेंदों में, इंपॉर्टेंट है। कार्सन पे एक बार टी ट्वेंटी एक बार वनडे। देन दोस्तों यहाँ पे हम आ गए हैं, एमिलिया करने आउट किया नीलक्षी डिसिल्वा को, लिया तहू ने एक बार टी ट्वेंटी एक बार वनडे, डिवाइन और जस करने एक एक बार, इंपॉर्टेंट एमिलिया कर और तहू रहेंगी। यहाँ पे भी तहू ने अनुष्का संजीवनी को एक बार टी ट्वेंटी एक बार वनडे, हसीनी परेरा एमिलिया करके आगे और तहू के आगे एक बार। तो वही नाम आ रहे हैं जो मैंने मार्क किए हैं, उन पे मैचअप पे ज़्यादा ध्यान देना। नंबर्स काफ़ी हैं, जो मार्क्ड है वो मेन है। अब यहाँ से हम अपनी टीम करने चलते हैं और बढ़िया से बढ़िया कोशिश करेंगे बेस्ट टीम करने की। दोस्तों हम आगे अपनी टीम सिलेक्ट करने, विकेट कीपिंग सेक्शन में अनुष्का संजीवनी सेफर चॉइस रहेंगी। ये श्रीलंका की विकेट कीपर भी है और बढ़िया एक्सपीरियंस बल्लेबाज भी। मैं ये नहीं कहूंगा कि ये बहुत रन कर देंगी, ऐसा भी हो सकता है ये दस बारह रन ही करें या उससे भी कम करें, बट सेफर ऑप्शन है और ग्लव वर्क भी करती हैं, क्योंकि जो न्यूजीलैंड की विकेट कीपर है इजी गाज है, उनका बल्लेबाजी क्रम बहुत नीचे है। और जो मैडी ग्रीन है वो बहुत अच्छी बल्लेबाज है, संजीवनी से बेहतर बल्लेबाज है, हंड्रेड परसेंट, इसमें कोई शक नहीं है। फर्क ये आ जाता है कि मैडी ग्रीन विकेट कीपिंग नहीं कर रही, लेकिन एक कैच बता रहा हूँ जो ग्रैंड लीग में आपको ध्यान रखना है। कैच मतलब एक ट्रिक, ये खड़ती हैं लॉन्ग ऑन पे या ऐसी पोजीशंस पे जहां कैच आते हैं। और आप देख लो इनके कैचिंग के पॉइंट भी हैं, मैं ऐसे ही नहीं कह रहा, ये हवा में तीर नहीं लगा रहा, मैच देखोगे तो पता लगेगा ये चीज़ आपको। यहाँ देख सकते हो कैच का पॉइंट है। अब ऑफ कोर्स यहाँ पर भी आप कैच के दो पॉइंट्स देख सकते हो, मतलब दो कैचेस पकड़ लेते हो, तो दो मैच में तीन कैच है ऑलमोस्ट एक विकेट कीपर जितने ही, तो इनको भी ट्राई किया जा सकता है। तो मैं मैडी ग्रीन आपको ग्रैंड लीग्स में रिकमेंड करूंगा, संजीवनी स्मॉल लीग में। नुथुनी आगा भी एक प्लेयर है, इन पे आपको ध्यान नहीं देना, खेलती हैं तो भी ध्यान नहीं देना, श्रीलंका बाहर हो चुके हैं, मैं भी खिला लें बट ध्यान नहीं देना है। बल्लेबाजी में मैं सूजी बेट्स को लेके गया हूँ, इनका रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा है, चालीस की एवरेज है, which is very good, head to head में नंबर्स अच्छे हैं, चार हाफ सेंचुरी लगा चुकी हैं। नीलक्षी डी सिल्वा ठीक प्लेयर हैं बट अगेन नीचे आ रही हैं, थ्री डाउन के करीब पिक नहीं करूंगा, प्लस इतनी बड़ी पावर हिटर नहीं है, सिंगल डबल्स पर रिलाई करती हैं। एच मदावी अच्छी प्लेयर हैं, श्रीलंका की बेस्ट बैटर है अलॉन्ग विद अट्टापट्टू, बट इस साल जो एशिया कप तक था उसमें फॉर्म में रही थी, प्लेयर ऑफ द मैच भी थी फाइनल में, बट उसके बाद काम नहीं आई ज़्यादा। Vimshi Rajapaksa again good player but पिछले दो मैच में जीरो किए हैं, थोड़ा लो ऑन कॉन्फिडेंस टीम में पिक नहीं करा। ब्रूका हॉलीडे एक ऑप्शन है भाई, ये लास्ट मैच में दो ओवर करेगी, बैटिंग भी इनकी अच्छी है। Brooke Halliday is a very solid player, try किया जा सकता है, इवन बेट्स की जगह भी ले सकते हो अगर एक ही बैटर चाहिए। प्लीमर और परेरा को मैं टीम में पिक नहीं करा, प्लीमर वैसे ओपनिंग है, हसीनी परेरा खेलेंगे भी तो भी पिक नहीं करूंगा। बॉलिंग सेक्शन के प्लेयर्स और ऑलराउंडर्स जिनमें बॉलिंग कैपेसिटी हो उनको रखना, क्योंकि ये शारजा का ग्राउंड है। ब्रूका हॉलीडे एक अच्छा विकल्प है, वो ध्यान में रखना, ठीक है। बैटिंग सेक्शन में अट्टापट्टू, अमिलिया कर मस्ट हैव अपनी अपनी टीम की best spin bowling allrounder. Sophie Devine batting अच्छी कर रही है, रखना ही सेफ रहेगा। अभी देख लेते हैं नहीं पिक करना हुआ तो कौन से ऑप्शन है हमारे पास। और कविशा दिलहारी एक दो ओवर कर रही है, बैटिंग भी टू डाउन कर रही है। अमा कंचना को नहीं पिक कर रहा, हालांकि लास्ट में जो तीन ओवर थे बैटिंग भी कर गई थी ठीक ठाक। ले कैस्पराग जी भाई खिला लो न्यूजीलैंड वालों, या तो ये बीमार हैं, नहीं तो इनको कैसे नहीं खिला रही न्यूजीलैंड मुझे समझ नहीं आ रहा। मेन बहुत अच्छी स्पिन बॉलर हैं। बॉलिंग में एस कुमारी मस्ट है भी हैं, लेफ्ट आर्म स्पिन करती हैं, प्रपोधानी तेज डालती हैं, लिया ताहू भी मीडियम फास्ट करती हैं बट इंपॉर्टेंट है। देन यहाँ पे फ्रैन जोनास की लेफ्ट आर्म स्पिन ले लेते हैं, सेफ रहेगा, बस यही रीज़न है लेने का। कार्सन को भी रख लेते हैं। राणा वीरा का भाई मैचअप्स तो अच्छे हैं बट मुझे रोजमरी मायर चाहिए अपनी टीम में। रोजमरी मायर को भी रख रहा। अभी क्या करते हैं, यहाँ पे सोफी डिवाइन पे रिस्क लिया जा सकता है अगर चेज हो, बैट फर्स्ट हो, फिर सोफी डिवाइन को रखना पड़ेगा क्योंकि ये ग्राउंड पे ना थोड़े से रन करने मुश्किल है। सोफी ने जो फिफ्टी मारा था वो दुबई में मारा था, तो यहाँ राणा वीरा को लेकर चलूंगा, ठीक है, थोड़ा बॉलिंग फ्रेंडली कंडीशंस के हिसाब से। इसमें मैंने अपनी कैप्टनसी दोस्तों एमिलिया कर को दी है और वाइस कैप्टनसी अट्टा बट्टू, अपनी अपनी टीम की main spin bowling allrounder, Sharjah equal to spin, ठीक है, ये ध्यान रखना। उस हिसाब से ही मैं ट्रायल ऑफ स्पिन सारे स्पिनर्स मैक्सिमम कवर करके गया हूँ। ऑफकोर्स इनोशी प्रियदर्शनी को नहीं ले पाया। ब्रुका हॉलीडे एक अच्छी ऑप्शन है, वो लास्ट में आई थी पिछले मैच में ओवर करने और बैटिंग भी करती हैं मिडल ऑर्डर में, टू से थ्री डाउन आ जाती हैं, ठीक है, लगभग थ्री डाउन, तो उनको भी ले सकते हो। बाकी आपकी टीम ऐसी ही मुझे लगभग ठीक लग रही है। फ्रैन जोनास उतनी अच्छी बॉलिंग नहीं कर पा रही बट रखा है सेफ स्पिन देखते हुए, सामने श्रीलंका हर मैच में विकेटें दे रही है ये देखते हुए। कोई भी चेंज होगा लेके स्पराक टीम में आएंगी तो पक्का लेनी है, बाकी मैं आपको बता दूंगा, नोटिफाई कर दूंगा टेलीग्राम पे। वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक करके जाएं, चैनल पे सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर दें, और अगली वीडियो में मिलने आता हूँ, तब तक के लिए ध्यान रखिए अपना भी और मैं भी अपना रखूंगा।